हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे सेशन में। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं कि आज हम CGPSC प्री का जो GS PAPER 01 हुआ, सामान्य अध्ययन का जो पेपर था, उसके मॉडल आंसर करने वाले हैं। ये जो मॉडल आंसर हम आपको बता रहे हैं वो हमारे द्वारा छानबीन करके कुछ हमने, अ, रिसर्च किया है, उसके आधार पे हम आपको उत्तर बता रहे हैं। अभी तक आधिकारिक तौर पर जब तक CGPSC द्वारा ऑफिशियल मॉडल आंसर जारी नहीं किया जा सक जाता तब तक आप किसी भी उत्तर को एकदम कंफर्म नहीं मान सकते। लेकिन हमने कुछ रिसर्च किया है, उसके आधार पे हम आपको मॉडल आंसर बता रहे हैं। उम्मीद करते हैं आपका परीक्षा अच्छा गया होगा और आगे आने वाली परीक्षाओं के लिए भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो चलिए हम जो सामान्य अध्ययन के पेपर थे उसके पूरे 100 प्रश्नों का उत्तर हम इस वीडियो में देखेंगे। तो शुरू करते हैं। जो पहला प्रश्न था वो था, लाल बंगला किस जनजाति से संबंधित है? तो लाल बंगला जो है वो भुंजिया जनजाति से संबंधित है और लाल बंगला को भुंजिया जनजाति में जो है आपका रसोई घर कहा जाता है। ठीक है, रसोई घर को लाल बंगला कहा जाता है। ये जो हम उत्तर बता रहे हैं वो सेट बी के प्रश्न पत्र के आधार पर बता रहे हैं। आपके प्रश्नों का क्रम थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, तो आप उसको थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा। अगला जो प्रश्न है वह है, चांग देवी का देवालय किस जिले में स्थित है? ये जब आप गूगल करेंगे तो आपको शायद ही मिलेगा, लेकिन जो ग्रंथ अकादमी की पुस्तक है वहाँ पे आपको इसका उत्तर मिल जाएगा कि चांग देवी का देवालय जो है वो कोरिया जिले में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। राज्य सरकार ने ग्रामीण संस्कृति के संरक्षण के लिए किन दिवसों पर सार्वजनिक अवकाश घोषित किया? तो हरेली, तीज, कर्मा जयंती, विश्व आदिवासी दिवस, इन सभी पर जो है राज्य सरकार ने सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है। तो उपरोक्त डी रहेगा इसका उत्तर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में पहली बार राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन कब किया गया? ध्यान दीजिएगा, इसमें पहली बार पूछ रहा है। ठीक है, अभी जो, इस साल का हुआ वो था आपका, उसमें आप उत्तर 25 से 28 अक्टूबर या फिर अट्ठाईस, अ, 27 अक्टूबर से तीस, अ, अ, 31 अक्टूबर या 1 नवंबर तक ले सकते हैं। लेकिन सबसे पहला जो आदिवासी नृत्य महोत्सव था वो हुआ था आपका 2019 में, 27 से 29 दिसंबर 2019 में। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, ग्राम गढ़ बंगाल के चेंद्रू मंडावी को किस लिए जाना जाता है? तो चेंद्रू मंडावी जिनको हम टाइगर कीट के रूप में जानते हैं, ठीक है, जिनको हम टाइगर कीट भी कहते हैं, इनको जो है बस्तरांचल से हॉलीवुड के पहले हीरो के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए। तो कथन दिए गए थे, राजमाता फुलवा देवी कांगे का संबंध प्रसिद्ध आदिवासी व्यक्तित्व कंगला मांझी से है, ये सही है। इनका जो है विशेषता देखा जाए तो बालोद और धमतरी के क्षेत्र में इनकी एक अलग से सेना होती थी और आज भी इनकी पुण्यतिथि पर इनकी जो सेनाएं हैं इनको मतलब श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए उपस्थित होते हैं। संत गहिरा गुरु का वास्तविक नाम महेश्वर था, तो ये गलत है। संत गहिरा गुरु का जो वास्तविक नाम था वो महेश्वर नहीं बल्कि रामेश्वर था। ठीक है, इस तरीके से केवल कथन एक सत्य रहेगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ठीक है, त्यौहार दिए गए हैं और आपको माह दिया गया है, तो आमुस त्यौहार हम सावन माह में मनाते हैं, ठीक है, और सरहुल त्यौहार हम चैत के माह में मनाते हैं, नवाखई नवाखई त्यौहार हम भादो माह में मनाते हैं और दशहरा को हम कुंवार में मनाते हैं। इस तरीके से हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जनजातियों को उनके मुख्य निवास क्षेत्र के अनुसार सुमेलित कीजिए। ठीक है, तो जब आप इसको सुमेलित करेंगे तो पहाड़ी कोरवा जनजाति जो मुख्यतः जसपुर क्षेत्र में निवास करती है, भुंजिया जनजाति गरियाबंद क्षेत्र में निवास करती है, बिंझवार जनजाति बलौदा बाजार भाटापारा में और अबुझ माड़िया नारायणपुर में। ठीक है, इस तरीके से इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्न शासकों के नाम उनके राज राजवंशों से सुमेलित कीजिए, शासक और राजवंश। ठीक है, तो आपको पता ही होगा, आप इसमें से अगर एक उत्तर जानते हैं तो आपके जो है कूट के आधार पर आपको सही उत्तर जल्दी मिल जाएगा। स्कंद वर्मन, स्कंद वर्मन जो थे वो नलवंशी शासक थे। आप यहाँ पे देख सकते हैं बी का केवल विकल्प ए, मतलब बी का आंसर नलवंश सिर्फ एक ही विकल्प में दिया गया है ऑप्शन सी में। तो इस तरीके से आप उत्तर जल्दी ढूंढ सकते थे। अगला प्रश्न है कि मराठा सूबेदारों के नाम कालानुक्रम कालक्रमानुसार सजाइए। तो जैसा उनका काल था उनके आधार पर आपको जमाना था। तो जो केशव गोविंद का कार्यकाल था वो था सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ आठ। जदूराव या जिसको आप यादवराव दिवाकर भी कहते हैं उनका था अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह। विट्ठल राव दिनकर का था सत्रह सौ पचास से सत्रह सौ छियानवे और भीका गोपाल का था अठारह सौ नौ से अठारह सौ सत्रह। तो जब आप इसको कालानुक्रम में जमाएंगे तो आपका सही उत्तर आ जाएगा तीन एक चार दो, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ तेईस में गांधी जी को भाषण देने के लिए आमंत्रित करने वाले राजकुमार कॉलेज के प्राचार्य का नाम, राजकुमार कॉलेज के प्राचार्य का नाम, तो उनका नाम था स्मिथ पियर्स, ऑप्शन ए सही उत्तर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित समाचार पत्रों को उनके संपादकों से सुमेलित कीजिए। संपादकों से सुमेलित करना है, ठीक है। तो सूर्योदय के जो संपादक थे वो थे कन्हैयालाल वर्मा, आलोक पत्रिका के संपादक थे केशव प्रसाद वर्मा। तो जब आप इन दो, दो विकल्पों को ही देखेंगे तो आपको उत्तर इसके आधार पे मिल जाएगा, ठीक है। सूर्योदय के कन्हैयालाल वर्मा और आलोक के केशव प्रसाद वर्मा। तो आप देख सकते हैं पहला का रहेगा तीसरा और मतलब ए का तीन और बी का चार, ए का तीन और बी का चार यहाँ पे आपको सुमिलित मिल रहा है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा, बाकी को आप मिला सकते हैं। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के काल में 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार किए गए नेताओं को उनके स्थान से सुमेलित कीजिए, ठीक है। तो याकूब अली, याकूब अली को गिरफ्तार किया गया था रायपुर से, हरनारायण वाजपेयी को गिरफ्तार किया गया था बिलासपुर से, ठीक है। तो जब आप इस इन दोनों को मिला लेंगे तो ए का आएगा दो और बी का आएगा चार। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन सी में ही ये दोनों हमको सही रूप से मिल रहे हैं। इसके आधार पे आप आंसर जो है एलिमिनेट करके जल्दी आपको उत्तर मिल सकता था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, भौगोलिक परिस्थिति, सामाजिक व्यवस्था, भूमि की व्यवस्था के कारण छत्तीसगढ़ के जमींदारों का अस्तित्व नैसर्गिक व अनिवार्य रहा, यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह है मिस्टर चिस्म का, ठीक है, चिशम का। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहता। द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन में जुलूस का नेतृत्व करते हुए डॉक्टर राधाबाई को कब गिरफ्तार किया गया? तो उनको 13 जून उन्नीस सौ उन्नीस सौ बत्तीस को गिरफ्तार किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राजनांदगांव के राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना से संबंधित नहीं है? तो राजूलाल शर्मा जो है संबंधित नहीं है, बाकी पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ठाकुर प्यारेलाल सिंह और बलदेव प्रसाद मिश्र ये तीनों जो हैं राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में छत्तीसगढ़ का सकल घरेलू उत्पाद अनुमानित है। तो ये प्रश्न जो है डिलीट होने के ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कृषि के क्षेत्र में चार दशमलव इकसठ, सेवा के क्षेत्र में पॉइंट सेवन फाइव और उद्योग के क्षेत्र में minus point five point two eight percent रहता। तो आपको इसका जो सही उत्तर आता वो आता दो, एक और तीन। आपको विकल्प में कहीं भी ये नहीं दिया गया है, तो हो सकता है इसके विलोपित होने के चांसेस हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में प्रवाहित बनास नदी के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। ठीक है, तो इसका उद्गम मांझा टोली की पहाड़ी से होता है, यह सही है, मनेन्द्रगढ़ में है। यह ग्राम डेम्भा के पास सोन नदी में मिल जाता है, यह भी सही है। एक और तीन सही है। और इस नदी पर कोटली जलप्रपात अवस्थित है, यह गलत है। कोटली कोटरी जलप्रपात जो है वो कन्हार नदी पर स्थित है। तो एक और तीन सही रहेगा, ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, राज्य में चर्चित स्थल सुमेलित कीजिए। टमाटर की राजधानी लुड़ेंग को कहते हैं, चावल अनुसंधान संस्थान लाभांडी में है, और कोसा अनुसंधान संस्थान जो है आपका कोसा अनुसंधान संस्थान बस्तर में है। ठीक है, तो और किसान शॉपिंग मॉल राजनांदगांव में। तो इसका सही उत्तर रह जाएगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, अगला प्रश्न है, वर्ष 2017-18 में कृषि वृद्धि बहुत कम माइनस टेन पॉइंट नाइन्टी परसेंट दर्ज की गई थी और 2017-18 में कई जनपद सूखे की समस्या से जूझ रहे थे। तो उपर्युक्त में से दोनों कथन गलत हैं। ठीक है, क्यों? अब देखिए 2017-18 में कृषि वृद्धि बहुत कम दर्ज की गई थी, लेकिन कितने परसेंट दर्ज की गई थी ये इसका जो वैल्यू दिया है वो गलत है। 2017-18 में जो कई जनपद सूखे की समस्या से सामना कर रहे थे, तो 17-18 में उत्पादन में कमी के कारण जो है ऋणात्मकता आई थी, न कि सूखे के कारण। जनपद में सूखे के कारण जो समस्या थी वो 2015-16 में आई थी। ठीक है, तो उपरोक्त में उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम मटासी मिट्टी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? मटासी मिट्टी के बारे में कौन सा सही नहीं है? तो यह मिट्टी अधिकांशतः भाटा मिट्टी की अपेक्षा अधिक तथा कन्हार मिट्टी की अपेक्षा कम ऊंचाई पर पाई जाती है, सही है। यह मिट्टी कन्हार मिट्टी से कम उपजाऊ होती है, यह भी सही है। इस मिट्टी में लोहे की मात्रा अधिक होती है। अब लोहे की मात्रा तो होती है लेकिन अधिक होती है, ये गलत है। ठीक है, ये थोड़ा डाउटफुल है। और इस मिट्टी में रेत की मात्रा अधिक होती है, तो ये सही है। तो ये आप इसको सही उत्तर ले सकते हैं, ऑप्शन डी को सही नहीं है पूछा है तो। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और सही उत्तर चुनिए। तो छत्तीसगढ़ राज्य में लगभग सैंतीस दशमलव चार छः लाख कृषक परिवार हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में जीएसडीपी में सर्वाधिक योगदान कृषि क्षेत्र का है। छत्तीसगढ़ राज्य में कृषि को प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। तो इसमें से जो है ऑप्शन जो विकल्प दो है वो गलत है, मतलब ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, केवल एक और तीन जो है सही रहेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो सातवाहन वंश की शक्ति क्षीण होने के बाद वाकाटक वंश ने अपना राज्य स्थापित किया, यह सही है। वाकाटक जो है सातवाहन के सामंत थे, तो जब उनकी शक्तियाँ क्षीण होती गई तो उन्होंने जो है सातवाहन वंश को हटाकर अपनी सत्ता स्थापित कर ली। वाकाटक वंश का पहला शासक या पहला राजा प्रवर सेन प्रथम, यह गलत है, पहला शासक महेंद्र सेन था। इसकी जानकारी आपको जो है हरिसेन की प्रयाग प्रशस्ति में मिल सकता है। और विंध्य शक्ति प्रवर सेन का पुत्र था, यह भी गलत है, तो केवल एक जो है इसका सही रहेगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के धान की किस किस्म को सन 2021 में भौगोलिक संकेतक जीआई टैग प्रदान किया गया? तो आपको लग रहा होगा जीरा फूल, तो यह नहीं है, ठीक है, यह 2020 में था। और दूबराज, दूबराज को जो है 2021 में जीआई टैग जो है प्रदान किया गया है। यह जो है इसको नगरी दूबराज भी कहते हैं, यह धमतरी क्षेत्र में अधिकतर बोया जाता है। अगला प्रश्न है, नगरीय स्थानीय निकायों पर राज्य शासन द्वारा नियंत्रण किया जाता है। तो राज्य शासन द्वारा जो है विधायी मामलों में, वित्तीय मामलों में और कार्मिक मामलों में नियंत्रण किया जाता है और नागरिक नागरिकों की शिकायत के संबंध में जो है नहीं किया जाता। तो ए बी सी सही रहेगा, इस तरीके से ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन और दूसरे को कारण कहा गया है। तो इसमें जो है आपका कथन ए सही गलत है लेकिन कारण सही है, ठीक है। नगर निगम एक निश्चित क्षेत्र तथा जनसंख्या वाले बड़े नगरों में गठित किया जाएगा, तो जरूरी नहीं है कि नगर जो है बड़े हो, ठीक है, कहीं भी इसको गठित किया जा सकता है। और बड़े नगरों का नगरीय प्रशासन अत्यंत जटिल प्रकृति का है, ये सही है। अगला प्रश्न है, संविधान के चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे में निम्न में से किसका प्रावधान किया गया है? किसका प्रावधान किया गया है पूछ रहे हैं, ठीक है। तो नगर पालिका समिति का आपको कहीं भी उल्लेख नहीं मिलेगा और वार्ड समिति का आपको अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के एस में, महानगर आयोजना समिति दो सौ तिरालीस जेड ई में और जिला आयोजन समिति दो सौ तिरालीस जेड जी में आपको, जेड डी में आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से दो, तीन और चार इसका सही उत्तर रहेगा, ऑप्शन डी हमारा सही विकल्प रहेगा। अगला प्रश्न है, राज्य विधायिका से संबंधित अनुच्छेदों को सुमेलित कीजिए, ठीक है। तो राज्यों में विधायिका का गठन, राज्यों में विधायिका का जो गठन है वो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत किया जाता है। विधानसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष जो है अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर के तहत रहते हैं। सदस्यों के वेतन और भत्ते, तो सदस्यों के वेतन और भत्ते जो है अनुच्छेद एक सौ पंचानवे और वित्त विधेयक की परिभाषा जो है आपको अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। तो सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन सी तीन एक चार दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? तो इसमें से आपका ए, बी और सी सही सुमेलित है। पंचायत सांख्यिकी युक्तिकरण, पंचायत राज प्रशिक्षण और पंचायत और सहकारी के संबंध में कार्य समूह और ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों के लिए प्रशासनिक व्यवस्था, यह जो है जी वी के जी के वी राव समिति से संबंधित नहीं है। जी वी जी के वी राव भी जो है पंचायत से संबंधित है, लेकिन उन्होंने रेगुलर इलेक्शन या नियमित चुनाव का जो है सुझाव दिया था। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर रहेगा। ए, बी, सी और ए, बी और सी सही सुमेलित है, डी जो है सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन और कारण, आपको इसके आधार पर उत्तर देना था। तो जिला न्यायाधीश जिले का सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी होता है, यह कथन सही है। और जिला न्यायाधीश के पास न्यायिक एवं प्रशासनिक दोनों प्रकार की शक्तियां होती हैं, उनके पास जिले के अन्य सभी अधीनस्थ न्यायालयों के ऊपर पर्यवेक्षी शक्ति भी होती है, तो यह भी सही है। तो दोनों सही है और सही कारण जो है कथन का सही स्पष्टीकरण भी है। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्य शासन के कार्यों को प्रक्रिया को सिद्धांतों का निर्माण करने वाली प्रमुख शक्ति, तो मुख्यमंत्री रहेगा इसका, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। यहाँ पे भी कथन और कारण दिया गया है, आपको सही उत्तर बताना है। तो कथन है, न्यायालय मंत्रियों द्वारा राज्यपाल को दी गई सलाह की समीक्षा नहीं कर सकता है, भारतीय संविधान में राज्यों के मंत्रियों के लिए विधिक उत्तरदायित्व नहीं है। तो यहाँ पे आपका कथन सही है, ठीक है, कि न्यायालय मंत्रियों द्वारा राज्यपाल को दी गई सलाह की समीक्षा नहीं कर सकता है, लेकिन भारत में भारतीय संविधान में राज्यों के मंत्रियों के लिए विधिक उत्तरदायित्व है, तो कारण गलत है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। कथन ए सही है परंतु कारण आर गलत है। अगला प्रश्न है, छुरी की पहाड़ियों का अधिकांश भाग किस जिले में वितरित है? तो छुरी की पहाड़ियों का अधिकांश भाग जो है कोरबा जिले में विस्तृत है। ठीक है, छुरी की पहाड़ियाँ जो है आपका कोरबा, रायगढ़ और सरगुजा जिले जो जिला है वहाँ पे अधिकतर विस्तृत है। अगला प्रश्न है, पांचवें राष्ट्रीय परिवार एवं स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21 के अनुसार छत्तीसगढ़ में सकल प्रजननता दर, तो ये रहेगा आपका 1.8। ठीक है, टोटल फर्टिलिटी रेट 1.8 रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न पुरातात्विक स्थलों में महानदी के तट पर स्थित किस स्थल पर बौद्ध, हिंदू और जैन मंदिर मंदिरों या मठों की स्मारक है? ये एकदम सरल क्वेश्चन था, इसका उत्तर तो आपको एक बार भी आ जाना चाहिए था। इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी सिरपुर। अगला प्रश्न है, मालगेर नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो मालगेर नदी का उद्गम स्थल है बैलाडीला पहाड़ियाँ, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। निम्नलिखित सीमेंट कारखाने प्रदेश के किस तहसील में स्थित हैं, सुमेलित कीजिए। तो जो श्री सीमेंट कारखाना है वो आपका है बलौदा बाजार में, और अल्ट्राटेक आपका सिमगा में है, और जेके लक्ष्मी आपका अहिरवारा में है, और सेंचुरी सीमेंट तिल्दा में है। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका चार तीन एक दो, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में खनिज भंडार एवं क्षेत्र को सुमेलित कीजिए। तो हीरा, हीरा जो है वो किस क्षेत्र में पाया जाता है? जांगड़ा क्षेत्र में पाया जाता है, गरियाबंद में। चूना पत्थर आपका मिलता है झीपन, झीपन करही जिसको कहते हैं, बलौदा बाजार में। और मैग्नीज, मैग्नीज मिलता है आपका परसोली जो दुर्ग जिले के अंतर्गत आता है। और गार्नेट, गार्नेट मिलता है आपका लाटापारा में जो गरियाबंद जिले में ही आता है। सही उत्तर रहेगा दो तीन चार एक, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, सूची एक में दिए गए नदी को सूची दो में दिए गए उद्गम स्थल से सुमेलित कीजिए। तो मांड नदी का उद्गम स्थल होता है मैन पार्ट से, ऑप्शन ए का आएगा चार। तो आपको यहाँ पे अगर पहला उत्तर ही पता था तो आप उत्तर जल्दी मिल जाता आपको, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर आएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जनौला का उत्तर दीजिए। बिना पंख के सूना उड़ी चलत आकाश, रूप रंग इनके नहीं मरै न भूख प्यास। ये प्रश्न जो है आपको लैंग्वेज के सेक्शन में आने चाहिए थे, लेकिन छत्तीसगढ़ जीएस में भी ये प्रश्न दे दिए गए हैं। तो बिना पंख के सोना उड़ी चलत आकाश, रूप रंग इनके नहीं मरे न भूख प्यास, आपको पता चल ही गया होगा कि आत्मा या जीवात्मा के बारे में बात कर रहा है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न था, प्रस्तुत हाना किस अर्थ में बोला जाता है? तीन तिखार महाविचार, तो ये होता है अंतिम निर्णय के लिए। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत हाना किस बात का संकेतक है? सही उत्तर लिखें। फुटहा करम के फुटहा दोना, पेज गंवागे चारों कोना, इसका रहेगा अभागे को सहारा न मिलना। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, क्या हो सकता है इस जनौला को जानें और सही उत्तर को चिन्हित करें। तो एक हड़िया जेमा दो रंग के पानी, तो इसका सही उत्तर रहेगा अंडा। अंडा में दो रंग का पानी होता है, एक सफ़ेद और एक पीला। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न वाक्यांश किस गाथा से उद्धृत है? तो ये जो वाक्यांश है उसको मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ, टाइम ज़्यादा लग जाएगा। इसमें ये जो प्रश्न जो है विलोपित होने के चांसेस हैं, क्योंकि इसमें आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, फूल कुंवर और फूल बामन। तो लेकिन हमने पढ़ा था कि एक फूल बासन ठीक है काव्यांश था जिसमें आपको सीता और लक्ष्मण का संवाद के बारे में बताया गया था। तो हो सकता है इसका उत्तर फूल बासन आए, तो मिसप्रिंट की वजह से ये फूल बामन हो चुका हो, तो विलोपित होने के कुछ चांसेस हैं। अगला प्रश्न है, लेकिन अगर फिर भी लगता है आपको कि इसमें इन चारों विकल्पों में से कोई उत्तर सही रहेगा तो कमेंट में करके जरूर बताइएगा, ताकि अन्य लोगों को भी इसका सही उत्तर मालूम पड़ जाए। अगला प्रश्न है, निम्न रचना किसकी है? चारों डहर सवाल उगे है, मूड़ ऊंचाए करगा कस, येला लू लू के सफल किसनहा, हर जुबान सिरजा लेथे। तो ये जो है गज़ल है छत्तीसगढ़ी का, ये मुकुंद कौशल द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के संबंध में क्या सही है? तो इस योजना की शुरुआत एक जुलाई 2021 से की गई थी। पहला कथन ही गलत है। इस जो मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना है इसकी शुरुआत एक जून 2021 को की गई थी। ठीक है, तो अगर आपको पता था कि अगर पहला जो पहला कथन है वो गलत है तो आपको उत्तर जल्दी मिल जाता, क्योंकि ए बी और सी तीनों में पहला कथन को सही उत्तर लिया गया है तो ये गलत है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर आएगा केवल तीन। इस योजना के तहत वृक्षारोपण हेतु हाईटेक नर्सरी की स्थापना हेतु कैंपा फंड का उपयोग किया जा सकता है। केवल तीन इसका सही उत्तर रहेगा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, कुछ प्रश्नों के उत्तर ऐसे थे जिनको आपको एलिमिनेशन मेथड से जल्दी उत्तर मिल सकते थे। ठीक है, उम्मीद है आपने अच्छा किया होगा। अगला राज्य अलंकरण पुरस्कार 2021 के संबंध में निम्नलिखित कथन निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो राज्य अलंकरण पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के संबंध में जो कथन है वो आपका एकदम सीधा सीधा है। ठीक है, गुंडाधुर सम्मान जो है कुमारी रोहिणी साहू को मिला है, बैडमिंटन प्लेयर है ये। ठीक है, आपको पता ही होगा। डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान मुकेश चौधरी को मिला है। शहीद वीर नारायण सिंह पुरस्कार जानकी प्रसाद शुक्ल को, मिनी माता सम्मान डॉक्टर कल्पना देशमुख को। तो इसका सही उत्तर आएगा ऑप्शन डी। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? नहीं है पूछा है। तो यहाँ पे जो एक सुमेलित है, आपको अगर पता होता कि कौन सा सुमेलित है तो आपको उत्तर जल्दी मिल जाता। मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान जो है वो महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित है। तो जो तीसरा कथन था कि मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान महिला एवं बाल विकास से संबंधित है, यह सही है। तो अगर आप तीन को एलिमिनेट कर देते तो आपको उत्तर मिल जाता कि एक, दो, चार और पाँच किसमें है, तो आपको ऑप्शन बी में एक, दो, चार, पाँच मिल जाएंगे, तीन नहीं है उसमें, तो ये सही था। लेकिन बाकियों के बारे में भी जान लेते हैं। तो संस्कार अभियान जो है वो महिला एवं बाल विकास विभाग से ही संबंधित है। मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना नगरीय प्रशासन से संबंधित है। तीरथ व्रत योजना समाज कल्याण से संबंधित है। सामर्थ्य विकास योजना भी समाज कल्याण से संबंधित है। तो ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार निम्नलिखित जिलों को महिलाओं की साक्षरता दर के संदर्भ में घटते क्रम में सजाएं। साक्षरता दर में घटते क्रम, तो आर्थिक सर्वेक्षण यदि आपने पढ़ा रहा होगा तो ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी ईजी था, ठीक है। तो इस का जो है सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, राजनांदगांव, कोरबा, महासमुंद और नारायणपुर आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, अब इंडिया जीएस से कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं। निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए। तो कथन, तीन कथन दिए गए थे, ठीक है, कि 1907 में कांग्रेस वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता राम बिहारी घोष ने की थी, सही है। इस अधिवेशन में कांग्रेस दो गुटों में चरमपंथी और नरमपंथी में विभाजित हो गया, ये भी सही है। 1916 में वार्षिक अधिवेशन में कांग्रेस के दो गुट चरमपंथी और नरमपंथी का विलय हो गया, ये तो सही है, लेकिन इस अधिवेशन की अध्यक्षता एस पी सिन्हा ने नहीं की थी। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जो है अंबिका चरण मजूमदार ने की थी, इसलिए कथन एक और दो सही है, किंतु कथन तीन गलत है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव करें। अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास 1871 में किया गया। तो अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास जो है 1871 में नहीं बल्कि 1872 में किया गया था, लॉर्ड मेयो के काल में, ठीक है। फिर लॉर्ड रिपन के काल में जो है नियमित जनगणना प्रारंभ हुई थी 1872। तो पहला कथन ही गलत है। तो अगर आप देख सकते हैं, फिर दूसरा कथन देखते हैं, सन 1881 में दशकीय जनगणना एक नियमित व्यवस्था बन गई, यह सही है। तीसरा कथन है 1900 से 1940 के बीच 40 सालों के दरमियान शहरी आबादी पूरी आबादी का 10% से बढ़कर 18% हो गई, यह कथन भी गलत है। तो केवल कथन दो सही है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करते हुए सही विकल्प चुने। तो कथन था जस्टिस फजल अली के जस्टल जस्टिस फजल अली, के एम पनिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू इसके सदस्य थे, सही है। आयोग ने बंबई और पंजाब के विभाजन का समर्थन किया, नहीं, उन्होंने विभाजन का समर्थन नहीं किया था। संसद के पास राज्य पुनर्गठन कानून 1956 के तहत 14 राज्य तथा 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, यह सही है। तो कथन एक और तीन सही है, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ के संबंध में कौन सा या कौन से कथन सही है? ये जो है काफ़ी लोगों का गलत हुआ होगा या काफ़ी लोगों ने इस प्रश्न को स्किप किया होगा, क्योंकि काफ़ी डीप क्वेश्चन था ये, काफ़ी पुराना क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। लेकिन इसका सही उत्तर हम आपको बता रहे हैं। कथन एक है कि वो भारत के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश थे, सही है। वे अब तक सबसे लंबी अवधि तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले व्यक्ति हैं, यह कथन भी सही है। उनकी नियुक्ति नीलम संजीव रेड्डी ने की थी, नीलम संजीवा रेड्डी ने की थी, यह भी सही है। तो तीनों कथन सही है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। अगला जो प्रश्न था कि सबसे कम अवधि के लिए भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो सबसे कम अवधि के लिए भारत के मुख्य न्यायाधीश थे कमल नारायण सिंह, जो सत्रह दिन के लिए जो है मुख्य न्यायाधीश बने थे। इसके अलावा जो दूसरे सबसे कम दिन के लिए मुख्य न्यायाधीश थे वो थे एस राजेंद्र बाबू, ठीक है, ये जो है उनतीस दिन के लिए मुख्य न्यायाधीश बने थे। अगला प्रश्न है, चौवालीसवें संविधान संशोधन के संबंध में क्या सही नहीं है पूछा है। तो यह संशोधन जनता सरकार उन्नीस सौ सतहत्तर उन्नीस से उन्यासी द्वारा लाया गया था, मतलब ये लगभग उन्नीस सौ अठहत्तर में लाया गया था, ठीक है। इस संशोधन के द्वारा पहली बार यह स्पष्ट किया गया कि राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिमंडल के सुझाव के विपरीत कार्य नहीं कर सकता। यह बयालीसवें संविधान में संशोधन में हुआ था, जिसको चौवालीसवें सुधार कर यह कहा गया कि इस संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति चाहे तो तब तक मंत्रिमंडल के सुझाव को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है जब तक वह संतुष्ट नहीं है। तो इसमें से ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, यदि किन्हीं कारणों से भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद के कार्यों का निर्वहन करता है तो उस अवधि के संबंध में कौन सा या कौन से कथन सही है? सही है पूछा तो इस अवधि में उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति बने रहेंगे, यह कथन असत्य है। जब राष्ट्र उपराष्ट्रपति ये जो है राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेंगे तब वह राज्यसभा के सभापति नहीं रहेंगे, उपसभापति जो है राज्यसभा का कार्यकाल संभाले कार्य जो है संभालेंगे। इस अवधि के लिए उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति का वेतन मिलेगा, सही है। यदि इस अवधि में उपराष्ट्रपति त्यागपत्र दे देते हैं तो वे भारत के मुख्य न्यायाधीश तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करेंगे, यह भी सही है। तो दो और तीन सही रहेगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, विवेक विधेयक पारित करने के लिए संसद की संयुक्त बैठक से संबंधित निम्न कथनों में कौन सा या कौन से सही है? तो संयुक्त बैठक का प्रावधान सामान्य विधेयक, वित्त विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक के लिए मान्य है। तो जो संयुक्त बैठक का प्रावधान है वो सामान्य विधेयक के लिए मान्य है, किंतु संविधान संशोधन विधेयक और धन विधेयक के लिए मान्य नहीं है। तो पहला कथन गलत रहेगा, ठीक है। आप यहाँ से आंसर जो है एलिमिनेट कर सकते हैं। तीनों में पहला कथन सही लिया गया है तो इनमें से जो सही उत्तर आएगा वो रहेगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी, ठीक है। जो किसी भी स्थिति में राज्यसभा का उपसभापति संयुक्त सभा की अध्यक्षता नहीं कर सकता, तो उपसभापति संयुक्त सभा की अध्यक्षता कर सकता है। किस स्थिति में? संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा के उपाध्यक्ष जो है इसकी अध्यक्षता करते हैं, और लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष दोनों की अनुपस्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता राज्यसभा के उपसभापति करते हैं, ठीक है, तो वो कर सकते हैं। संयुक्त सभा के लिए दोनों सदनों के कुल सदस्यों का एक छठवां गणपूर्ति होना चाहिए, तो गणपूर्ति जो है वन बाई सिक्स नहीं वन बाई टेन होता है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य से लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं? तो अनुसूचित जनजाति सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, तो वहाँ सीटें भी वहीं ज़्यादा आरक्षित हैं। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी समिति लोकसभा की लोकसभा के अधीन नहीं आती? तो जो है स्वास्थ्य एवं परिवार परिवार कल्याण संबंधी समिति है, वो राज्यसभा के अंतर्गत आती है, राज्यसभा सचिवालय के अंतर्गत, ठीक है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संसदीय समूह के संदर्भ में कौन सा या कौन से कथन सही है? तो यह एक स्वायत्त संस्था नहीं है, यह जो है गलत है। अब अगला पूछा है कि संस्था, इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी, केवल तीन जो है सही रहेगा। लोकसभा का उपाध्यक्ष तथा राज्यसभा का उपसभापति समूह के पदेन उपाध्यक्ष होते हैं, बाकी दोनों कथन गलत हैं। अगला प्रश्न है, निम्न केंद्र शासित प्रदेश का उनके बनने के वर्ष के साथ ही मिलान करें। तो जो है लक्षद्वीप 1956 में बना था, दमन और दीव उन्नीस सौ पैंसठ, चंडीगढ़ उन्नीस सौ छियासठ और दादर दादरा और नगर हवेली उन्नीस सौ इकसठ में। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगर आप तक अभी तक अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आने वाली परीक्षाओं के लिए भी टेस्ट सीरीज, एमसीक्यू सेट्स लाने वाले हैं जो आपको परीक्षाओं में काफ़ी मदद करेंगे। और जितनी भी परीक्षाएं भविष्य में होने वाली हैं उन सभी की प्रिपरेशन और जान उनसे जुड़ी सभी जानकारियाँ हम आपको इस चैनल में उपलब्ध कराएंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और ज्ञान अर्जित करते रहिए। अगला प्रश्न है, स्वायत्त जिला के संदर्भ में कौन सा या कौन से सही हैं? तो स्वायत्त जिला के संदर्भ में जो है कथन एक और तीन सही है। अब क्या कथन है? प्रत्येक स्वायत्त जिला परिषद में तीस सदस्य होते हैं, सही है। स्वायत्त जिला परिषद के चौबीस सदस्य मतदान के द्वारा चुने जाते हैं तथा शेष छह सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, तो ये गलत है। जो है अट्ठाईस सदस्य मतदान के द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। असम के स्वायत्त जिला जिलों में भारतीय संसद द्वारा पारित कानूनों को निर्देशित करने का अधिकार राज्यपाल के पास है, यह सही है। जो स्वायत्त जिला के बारे में है वो आपका छठवीं अनुसूची में है, ठीक है। छठवीं अनुसूची में बताया गया है जो पांच राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इन सब के बारे में जो छठवीं अनुसूची में कहा गया है उन सब उनमें आपको स्वायत्त जिला के बारे में जानकारी मिल जाएगी। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग के संदर्भ में कौन सा या से कथन सही है? तो आयोग के कुल पाँच सदस्य होते हैं, सही है, एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य। आयोग में कम से कम एक सदस्य हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का जज होना चाहिए, यह होना चाहिए नहीं, हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि होना ही चाहिए, तो यह कथन जो है गलत है। आयोग का अध्यक्ष पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता, यह भी गलत है, पुनः नियुक्त किया जा सकता है। आयोग के प्रथम अध्यक्ष के संथानम थे, तो आयोग के प्रथम अध्यक्ष के संथानम नहीं बल्कि के सी नियोगी थे, तो केवल एक जो है सही रहेगा, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मेल सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है, तो central railway Mumbai, western railway Churchgate, south eastern railway Garden Reach Kolkata सही है। और नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे जो है वो प्रयागराज में नहीं बल्कि गुवाहाटी सिक्किम में है। कहाँ है? सिक्किम में। अगला प्रश्न है, ओलंपिक्स 2020 के संबंध में कौन सा या कौन से कथन सही है? तो भारत से 121 खिलाड़ी ने ओलंपिक्स 2020 में हिस्सा लिया, सही है। भारत में, भारत से कुश्ती में क्वालिफाई करने वाली महिला खिलाड़ियों की संख्या पुरुष खिलाड़ियों से ज़्यादा थी, यह भी सही है। भारत ने कुल 18 खेलों में भाग लिया था, यह भी सही है। तो कथन एक, दो और तीन तीनों सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्न टेनिस टूर्नामेंट को उनके प्रारंभ होने के वर्ष का काल क्रमबद्ध में सजाएं। तो फ्रेंच ओपन, फ्रेंच ओपन आया था आपका अट्ठारह सौ इक्यानवे में, विंबलडन जो है आया तो विंबलडन ओपन 1877, यूएस ओपन 1881 और ऑस्ट्रेलिया ओपन 1905। तो इसका सही क्रम रहेगा आपका विंबलडन, यूएस और फ्रेंच, फिर ऑस्ट्रेलियन। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, जेएनयू ऑपरेटिंग सिस्टम के संबंध में क्या सही नहीं है? तो यह एक यूनिक्स के साथ कंपेटिबल नहीं है। पहले जो है व्यापम ही कंप्यूटर के क्वेश्चन देता था, लेकिन अब पीएससी भी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन देने लगा है, तो पैटर्न चेंज हो गया है। इस बार का भी काफ़ी जो है नए क्वेश्चन या नए पैटर्न में क्वेश्चन आए हैं, तो अगली बार के लिए और अच्छे से तैयारी करके रखिएगा। उम्मीद है आपका इसी बार में क्लियर हो जाए। और चलिए देखते हैं आगे, distributed denial of service D DoS attack क्या है? तो यह एक साइबर अटैक है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। नेव आईसी, ठीक है, या नाविक जिसको कहते हैं, का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है navigation with Indian constellation. Option B इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, आवृत्ति मॉड्यूलेशन रेडियो वेव्स के बारे में क्या सही नहीं है? तो रेडियो वेव्स के बारे में सही यह नहीं है कि यह आवृत्ति मॉड्यूलेशन की आवृत्ति रेंज आयाम मॉड्यूलेशन से कम होती है, यह सही नहीं है, ज़्यादा होती है। अगला प्रश्न है, चंद्रयान टू अभियान से संबंध में क्या सही नहीं है पूछा है। तो इसको जब आप पढ़ेंगे तो आपको तो आंसर क्लिक कर ही गया होगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। इस अभियान में चंद्रमा के उत्तरी ध्रुव को अन्वेषण के लिए लक्षित किया गया था, यह गलत है। इस अभियान में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव को अन्वेषण के लिए लक्षित किया गया था, ठीक है, जो है दक्षिणी ध्रुव को टारगेट किया गया था, लेकिन यह जो है सफल नहीं हो पाया था। अगली बार हम जरूर कामयाब होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, वयस्कों को दी जाने वाली कोविशील्ड वैक्सीन के प्रत्येक डोज में कितनी मात्राएं होती थी या कितनी मात्रा होती थी? तो यह जो है पॉइंट फाइव एम एल रहेगा, ठीक है, ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा या कौन से सही है? तो गलवान नदी का नाम गुलाम रसूल गलवान के नाम पर पड़ा, यह सही है। गुलाम रसूल गलवान एक लद्दाखी खोजकर्ता थे, यह गलत है। गुलाम रसूल गलवान जो है लद्दाखी खोजकर्ता नहीं थे, बल्कि वो पहले डाकू थे, फिर बाद में उन्होंने अपना पैशन चेंज करके चरवाहा बन गए वो, ठीक है। उन्होंने सर्वेंट्स ऑफ साहिब्स नामक एक अंग्रेजी पुस्तक लिखी, यह भी सही है। तो कथन एक और तीन सही है, ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत और पुर्तगाल की सरकार ने भारत में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, इसे कहाँ विकसित किया जाएगा? तो इसे जो है लोथल गुजरात में विकसित किया जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा।
आगे बढ़ते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो इस पद के लिए अधिकतम उम्र सीमा पैंसठ वर्ष है, सही है। वह चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का स्थायी अध्यक्ष होता है, सही है। वह रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष होता है, यह गलत है। रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष जो है वो डिफेंस मिनिस्टर या रक्षा मंत्री होते हैं। वह रक्षा योजना समिति का सदस्य होता है, यह भी सही है। तो इसका जो हमारा जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। गंजाम विद्रोह 1800 से 1805 ईस्वी में हुआ, सही है। और गंजाम विद्रोह का नेतृत्व धनंजय ने किया, तो गंजाम विद्रोह का नेतृत्व जो है वो श्री श्रीकर भंज ने किया था, ठीक है, धनंजय ने नहीं किया था, यह गलत हो जाएगा कथन दो। गुमसुर का विद्रोह का नेतृत्व श्रीकर भंज ने किया था, तो गुमसुर विद्रोह का नेतृत्व जो है वह धनंजय ने किया था, यह भी गलत है। धनंजय श्रीकर भंज के पिता थे, तो धनंजय जो है वह श्रीकर भंज के पुत्र थे, पिता नहीं थे। तीसरा कथन भी गलत, चौथा कथन भी गलत है, तो केवल कथन एक सही है, केवल एक, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। इस अधिनियम के फलस्वरूप गवर्नर जनरल की कार्यपालिका परिषद में कुल सदस्यों की संख्या सात हो, हो गई। यह सात नहीं छः हुई थी। पहला कथन गलत है, तो आप यहाँ से आंसर जो है ऑप्शन एलिमिनेट करके ला सकते थे अगर आपको पहला कथन पता था तो। तो देख सकते हैं आप ए, सी और डी में जो है पहला कथन को सही माना गया है, तो यह गलत रहेगा। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा, दो और तीन जो है सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनें। तो इसे 20 जून अठारह को लागू किया गया, सही है। कुल 24 सदस्यों में से गैर सरकारी सदस्यों की संख्या पाँच थी, तो ये गैर सरकारी सदस्य नहीं बल्कि इंडियन सदस्य थे या इंडियन मेंबर थे, ठीक है। भारतीय सदस्यों की संख्या पाँच थी, गैर सरकारी नहीं रहेगा, ये भारतीय सदस्य रहेगा, तो यह दूसरा कथन जो है गलत रहेगा। सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया, यह सही है, तो जो कथन एक और तीन सही रहेगा, ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव करें। तो चुनाव था कि जे डी डाना ने भारतीय उपमहाद्वीप के चट्टानों के भूगर्भीय इतिहास के लिए एक विशेष भूगर्भिक समय मापक तैयार किया। तो जे डी डाना ने सिर्फ भारतीय उपमहाद्वीप नहीं बल्कि पूरे विश्व के महाद्वीपीय महाद्वीप महासागरों के अध्ययन के लिए जो है भूगर्भिक समय मापक तैयार किया था। भूगर्भिक समय मापक के अनुसार भारतीय चट्टानों को आर्कियन, पौराणिक, द्रविड़ियन तथा आर्यन युग में विभाजित किया जाता है। कथन एक और कथन दो जो है आप जो आप पढ़ा उसमें से कथन दो सत्य है लेकिन कथन एक असत्य है, तो ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, दिए गए युग्मों के सही काल क्रमबद्ध को चुने, जो सबसे पुराना है वह सबसे पहले आएगा। तो जब आप इसको पढ़ेंगे पृथ्वी की भूगर्भिक भूगर्भिक अध्ययन में, ठीक है, तो आपको इसका सही उत्तर मिल जाएगा। इसका सही उत्तर रहेगा option B, Eocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene और होलोसीन आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भूगर्भिक विरासत स्थल को उनके स्थान से सही मिलान करें। तो जो राष्ट्रीय काष्ठ जीवाश्म पार्क है वह है आपका तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में। और शिवालिक पार्क, शिवालिक पार्क है आपका सिरमौर, सिरमौर कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है।
स्ट्रेमेटोलाइट पार्क, स्ट्रेमेटोलाइट पार्क है आपका चित्तौड़गढ़ राजस्थान। लोनार झील है आपका बुलढाणा महाराष्ट्र में। इस तरीके से सही उत्तर हो जाएगा तीन चार दो एक, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों के आधार पर सही विकल्प का चुनाव करें। प्लेट विवर्तनिकी या प्लेट टेक्टोनिक्स का सिद्धांत उन्नीस सौ सड़सठ में एच एच हैस ने दिया था। तो इसको एच एच हैस ने नहीं बल्कि जर्मन वैज्ञानिक अल्फ्रेड वेगनेट ने दिया था। कथन एक जो है गलत है। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत समुद्र तल विस्तारण सिद्धांत पर आधारित है, यह जो है सही है। तो कथन एक असत्य है परंतु कथन दो सत्य है। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित हिम नदी को उनकी लंबाई के घटते क्रम में सजाएं। तो ये काफ़ी लेंदी क्वेश्चन था, काफ़ी ज़्यादा सर्च करना पड़ता है, इसलिए हमने इसको सर्च नहीं किया है। अगर आपको इसका सही उत्तर पता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों को वहाँ निर्मित बड़े बांधों की संख्या के आधार पर घटते क्रम में सजाइए। तो सबसे ज़्यादा बांध तो खैर राजस्थान में है, यहाँ पर राजस्थान को बाद में लिया गया है। मध्य प्रदेश में नौ सौ छः बांध हैं, गुजरात में छः सौ बत्तीस बांध हैं। और उसके बाद इसका उत्तर जो है कुछ और आना चाहिए था, यहाँ पे कुछ और ही दिया है, तो विलोपित होने के चांसेस हैं इस क्वेश्चन के। अगला प्रश्न है, U N F C U N F C C COP twenty six अधिवेशन में भारत द्वारा की गई प्रतिबद्धता के संबंध में क्या सही नहीं है? तो भारत दो हज़ार तीस तक कार्बन उत्सर्जन में एक बिलियन टन तक की कमी करेगा, सही है। भारत दो हज़ार तीस तक अपनी ऊर्जा जरूरतों का साठ प्रतिशत पूर्ति अक्षय ऊर्जा में करेगा, तो साठ प्रतिशत नहीं, वह है पचास प्रतिशत है, ठीक है, पचास प्रतिशत है, तो यह कथन गलत है। तो इस आधार से हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। भारत दो हज़ार तीस तक अपनी गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता को पाँच सौ गीगावाट तक बढ़ा लेगा, यह सही है। तो हमारा सही जो प्रश्न के आधार पर हमारा सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यक्तियों को उनके क्षेत्र के साथ सुमेलित कीजिए। तो सुजीत चट्टोपाध्याय को जो पद्मश्री सम्मान है, भारत का चौथा सर्वोच्च सम्मान पद्मश्री सम्मान दो हज़ार इक्कीस से, तो सुजीत चट्टोपाध्याय को जो दो हज़ार इक्कीस का पद्मश्री सम्मान मिला है वह मिला है साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में। सुल सुल्त्रीम चोंजोर, सुल्त्रीम चोंजोर को मिला है समाज कार्य के क्षेत्र में, ठीक है। और पूर्णमासी जानी, पूर्णमासी जानी को मिला है कला के क्षेत्र में। और बिजोया चक्रवर्ती को मिला है सार्वजनिक मामले में। बिजोया चक्रवर्ती अभी वर्तमान में लोकसभा की सांसद भी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है कि उचित और लाभकारी मूल्य निम्न में से किस फसल से संबंधित है? तो उचित और लाभकारी मूल्य जो है गन्ना से संबंधित है, ठीक है। जो कैबिनेट का नया निर्णय था, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। थोक मूल्य सूचकांक की गणना, ठीक है, थोक मूल्य सूचकांक की गणना के में विनिर्मित उत्पाद का महत्व प्रतिशत में कितना है? इसका डायरेक्ट आंसर था, आप गूगल करेंगे तो एक बार में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। इसका सही उत्तर रहेगा चौंसठ दशमलव दो तीन प्रतिशत है, sixty four point two three percent. अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत का विशेष आहरण अधिकार प्रतिशत एवं वोट का प्रतिशत क्रमशः कितना है? ये भी आपको गूगल में डायरेक्ट एक ही सर्च में आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा two point seven five percent और टू पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट. अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार, बीस इक्कीस के अनुसार निम्न राज्यों को दुग्ध उत्पादन के आधार पर घटते क्रम में सजाएं। तो इसको आप जब घटते क्रम में सजाएंगे तो सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश, फिर आपका होता है राजस्थान में, फिर आपका होता है मध्य प्रदेश, उसके बाद गुजरात, फिर पंजाब, फिर हरियाणा। तो आपका सही उत्तर रहेगा मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, वायरस के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो यहाँ पे जो कथन दिया गया है कि सी डीएनए आधारित वायरस अधिकांशतः सिंगल स्टैंडर्ड होता है। तो डीएनए आधारित जो वायरस होता है वो सिंगल और डबल दोनों स्टैंडर्ड रहता है, ठीक है। सिंगल स्टैंडर्ड भी हो सकता है, डबल स्टैंडर्ड भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि अधिकांशतः कहा गया है तो डीएनए आधारित वायरस जो है अगर अधिकांशतः बोला जाएगा तो अधिकांशतः डबल स्टैंडर्ड होता है, इसलिए ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर रहेगा, यह सही नहीं है डीएनए या वायरस के संदर्भ में, ठीक है। अगला प्रश्न है, कृषि जनगणना 2015 के संदर्भ में कौन सा या कौन से सही है? आप इसको जब सर्च करेंगे गूगल में कि कृषि जनगणना 2015-16 तो आपको एक आर्टिकल मिलेगा एक न्यूज़पेपर का, उसमें आपको ये सारे उत्तर एक ही जगह पे मिल जाएंगे। लघु और सीमांत किसान कुल किसानों का छियासी दशमलव दो प्रतिशत है, जबकि वे केवल सैंतालीस दशमलव तीन प्रतिशत फसल क्षेत्रों के मालिक हैं। राज्यवार कृषकों की कुल संख्या के आधार पर महाराष्ट्र तीसरे स्थान पर है, राज्यवार कुल जोती गई भूमि क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान प्रथम स्थान पर है। तीनों कथन जो है सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन परिस्थितियों में एक कंटेनर में भरे हुए कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं के बीच दूरी बढ़ेगी? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी, एक और दो, कंटेनर का आयात बढ़ाने पर, कंटेनर से कुछ कार्बन डाइऑक्साइड गैस लीक होने पर। अगला प्रश्न है, किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति चार किलोहर्ट्ज और उसकी तरंग दैर्ध्य पैंतीस सेंटीमीटर है तो वह तीन किलोमीटर दूरी तय करेगी, करने में कितना समय लेगी? तो मैथ्स का क्वेश्चन था इसलिए हमने इसको सॉल्व नहीं किया है, थोड़ा टाइम लगता है इसमें। ग्लूकोज वाला भी हमने सॉल्व नहीं किया है। अगला प्रश्न है, उदयगिरी और खंडगिरी गुफाओं के संदर्भ में कौन सा या कौन से सही है? तो आपको पता ही होगा कि ये प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों तरह की गुफाएं हैं। यहाँ उड़ीसा में है आपका, ठीक है, उड़ीसा, उड़ीसा स्टेट में आपको मिल जाएगा। उदयगिरी में अट्ठारह तथा खंडगिरी में पंद्रह गुफाएं हैं, यह सही है। खंडगिरी गुफाएं हाथी गुम्फा शिलालेख के लिए प्रसिद्ध हैं, तो यह गलत है। खंडगिरी गुफाएं जो है वो हाथी गुम्फा शिलालेख के लिए प्रसिद्ध नहीं है, बल्कि हाथी गुम्फा शिलालेख के लिए उदयगिरी की गुफाएं प्रसिद्ध हैं। तो जो कथन एक और दो है सही रहेगा, तीन जो है गलत रहेगा। अगला प्रश्न है, विशुद्धि मग्ग के रचयिता कौन है? तो विशुद्धि मग्ग जो है के रचयिता बुद्ध घोषा हैं, ठीक है। ये जो है बौद्ध धर्म के हीनयान शाखा से संबंधित हैं, हीनयान शाखा से संबंधित है बुद्ध घोषा, विशुद्धि मग्ग के ये रचयिता हैं। परमवीर चक्र वीरता पुरस्कार से संबंधित संबंध में क्या सही है? तो यह पुरस्कार किसी व्यक्ति को पूरे जीवन काल में केवल एक ही बार दिया जा सकता है। इसके पदक पर इंद्र वज्र की चार प्रतिकृतियां अंकित होती है, तो यह कथन सही है। आप ये जो अशोक चक्र होता है वहाँ पे आपको सेंटर में जो है अशोक चक्र दिखेगा और यहाँ पे चार आपको इंद्र जो है उसकी इंद्र के वज्र की प्रतिकृतियाँ देखने को मिलती हैं। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। ठीक है, इस पुरस्कार को 26 जनवरी उन्नीस सौ बावन को स्थापित किया गया, यह नहीं है। इस पुरस्कार को जो है 26 जनवरी 1950 को जो है प्रतिस्थापित किया गया था, न कि बावन को। अगला प्रश्न है, निम्न कढ़ाई कलाओं का उनसे संबंधित राज्य से सुमेलित कीजिए। तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। जो फुलकारी है वो आपका पंजाब से संबंधित है, धरनिया आपका गुजरात से संबंधित है, कसूटी कर्नाटक से संबंधित है और करचोबी यह आपका राजस्थान से संबंधित है। तो इस तरीके से हमने जीएस पेपर वन के पूरे सौ प्रश्नों के उत्तर देखे। अगली वीडियो में हम पेपर टू के सारे प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। उम्मीद है आपको जो हमारे द्वारा बताए गए हैं उत्तर वो सही लगे होंगे। अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम आपके कमेंट जो है ज़रूर क्लियर करेंगे। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने वाले हैं और आपकी परीक्षा की तैयारी में किसी भी तरीके से कमी नहीं होने देंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।